काल 26 नवंबर नूसन जोकत किसान मोर्चे दी अगवाई दे वेचे किसान ना दे वड़े चंडिगड कूचन वेखते हुए ट्रैफिक बुरी तरा दिनार प्रबावित हो सकता है जिसनी वजा करके मोहाली प्रशासन दे वलों आज तो लेके 8 नवंबर यानके मंगलवार तक ट्रैफिक रूट है जड़ा ओ डाइवर्ट कार दता गया एडवाईजरी भी जारी किती गई है सेक्टर संताली अड़ताली उननजा आते बावा वाइट हाउस तक सड़क बांध कार दती गई है पोलिसने सड़का ते वड़ियां गड़ियां चलौन तो पर हेस्ती सलावी दती है एरपोर्ट रोड नो भी अगले तन दना देले बांध कार दता गया है एक वड़ी खबर है क्योंकि एरपोर्ट रोड पंजाब तो चंडीगड आते चंडीगड तो पंजाब जानवाला देले एक एहम रूट है लोका नो ट्रब्यून चौंक तो एरपोर्ट वाल जान वाली सडक ते ना जान दी अपील किती गई है जेडे लोका ने चंडीगड तो पट्याडा जा राजपुरा जाना है उन्होंनों सला दती गई है क्यों जिर्खपुर राही जान एरपोर्ट वाली रोड ते आन दी कोशिश ना करन पोलिस ने आइसर नेडे ही बैरिके जिदे विच पच्ची नमबर दी शाम तो 12 जिल्यां दे 2000 तो वाध किसान शामिल होंगे जो करीब 3000 वान दे विच तरने वाली थाते पॉंचन गे आज जी वड़ी गणती विच किसाना ने चाले पाद तेने कहीं आथा मां तो किसान लीडरा ने सपष्ट कीता है कि यो तो हुंदे हुए राजपाल हाउस तक जानगे राद विच जित्थे वी पोलिसोना नों रोके गी उतरना ओथी लादेंगे उत्थे ही स्टेज लालेंगे संजोक्त किसान मोर्चा MSP सारियां फसलां ते हाड़ प्रभावित किसाना नों वद मुआबजा देन सबंदी होर क पंजाब दी नहीं है वो सारे ही गवर्नन होशेणे ने पूरे इंडिया दे है सारे हां ते ही तर नहीं लगणे ने शो ओ फैसला अची कले नहीं लह सकते तो इस करके ओ सानू मीटिंग हो चुकी आओ रड़ी परशास ना ओदिली जगा भी दे दिती गई है तो ओ पक्का लगणाई है और तेम देली हो दिया त्यारिया पूरे जोरांते चल रही है शुक्रवारनू जिलंदर देविच किसाना ने अपना तर ना खतम कीता रेलवे ट्रैक खाली कीते ता शनिचरवारनू साबका फौजिया ने होन रेल पटड़िया ते मोर चे लाले ने वन रैंक वन पेंशन नू लेके दिल्लिच किती जा रही रैली वेच पंजाब तू जा रहे साबका फौजिया नू पुलिसने जदों शम्बू बॉडर ते रोक्या ता साबका फौजिया ने रेल पटड़ी ते ही रोध विच तार ना लादे ता ट्रैक ते परदर्शन करके रेल मा कना अरदे नाइब तसीलदार हरीश कुमार मौके ते पहुंचे उनने गाल बात कीती पर मामला हाल नहीं होया नाइब तसीलदार ने मौके तो सीनर अरकारिया नू बुलाया शम्बू बॉडर ते तानाथ पौलिस ने सूच ना मिलंटे उनना दिल्ली नहीं जान देता इस पंजाब दे साफका फाजी दिल्ली जाना चौंदे ने पर पंजाब दी पुले सोना नू नहीं जान दे रही पंजाब दिल्ली दा की कनेक्शन है तुसी समझ सकते हूँ गन्ना किसाना नू देते पर उसे तो बाद शिनेचरवार नू मुखमंतरी पगवंत मानने मिल मालका दिनालवी बैठा कीती ठाई ते 29 नवंबर नुविदा अनसबा सेशन दर्म्यान जा फिर सेशन तो बाद छेती ही पंजाब सरकार गन्यदा पावदा ओंदा एलान कार सकती है मोखमांत्री मांदे परोसे तो बाद किसाना ने चौक थे देन ही रेलवे ट्रैक ते जिलंदर हाईवे खाली कार दितता सी किसाना ने दावा कीता सी मोखमांत्री ने वी कहा सी किसानानू हर्याना वल्लों एलानने रेट तों वाद पाद दितता जाओगा पंजाब दे विच इस वेले गन्य दापा 380 पईय प्रती क्वंटल है जादके हर्याणा दे विच 380 पईय प्रती क्वंटल है पर पंजाब दे किसान 400 पईय प्रती क्वंटल दी मांग कर रहेने पंजाब खेतिवड़ी उनिवस्टी लिदे आना ने पंजाब सरकार नू गन्ने दापा आठर पे प्रती क्वंटल वदा ओंडी सिफारिश किती है पंजाब चिस वक्त सोडा शुगर मिला ने जना देविचो साथ प्राइवेट ने जादके नौ सरकारी ने पूरे देश दे मुकाबले हर्याणा नू छड़के पंजाब देविच सब तो वद गन्ने दा रेट है जैनके हर्याणा पहले नमबर ते है दूजे नमबर ते पंजाब है पंजाब नू वेख दे होए ही कुछ दिन पहला हर्याणे ने गन्ने दा पावदा आया सी क्योंके तो पहला पंजाब ही पहले नमबर 30, UP देविच गन्ने दा पा 315,000 पईए यानके 315,000 रुपिय प्रती कॉंटल है उत्राखान देविच 355,000 पईए ते केंदर सिर्कार ने 310 रुपिय गन्ने दा पा तै किता हुए